आज हम देखेंगे बहुत ही प्यारा पोयम समबडीस मदर साथ ही में हम इसमें कवर करेंगे अपने वार्मिंग अप क्वेश्चन अंसर को और इंग्लिस वोक्शॉप को भी तो आए शुरू करते हैं जैसे आप दूसरों के साथ करते हैं वैसा ही दूसरे आपके साथ करेंगे या वैसा ही वेभार दूसरे आपके साथ करते हैं हमें इसी तरीके के पांच और लाइन्स को बनाना है फाइफ अधर प्रोवर्ब्स को लिखना है इसके लिए आप चाहे इंटरनेट या फिर ढिक्सिंटरी कर सकते हैं तो मैंने यहां पे आपके लिए यह 5 प्रोवर्ब्स बनाए हैं तो जो कहावत है, जो There, जो Lines है वो Lines मैंने आपके लिए बना दिये हैं जैसे की फर्स्ट लाइन है, how people treat you is their karma, how you react is yours. लोग आपके साथ जैसा वैभार करते हैं, वो उनका कर्म है. आप कैसे उस पर प्रतिक्रिया देते हैं, आप कैसे उस पर react करते हैं, यह आपका कर्म है. सेकेंड लाइन है, treat others as you wish to be treated. दूसरों के साथ वैसा ही वैभार कर्म जैसा आप चाहते हो कि वो आपके साथ करें, सिर्फ अच्छा है नहीं बलकि आपको दयालू भी बनना चाहिए, यह आपके लिए भी बहुत अच्छा है. थर्ड है, be good to people, you will be remembered more for your kindness than any level of success you could possibly attain. लोग आपके साथ अच्छा वैभार करें और वो आपको आपके सफलता से जादा आपके kindness की वज़े से वो आपको याद करेंगे. फूर्थ है, how you treat others is how you really feel inside. आप दूसरों के साथ जैसा वैभार करोगे, आपको अंदर से भी वैसा ही feel होगा. अगर आप किसी के साथ अच्छा से वैभार करते हो, तो आपके अंदर भी अच्छी feelings आएगी. फाइब है, be careful how you treat people, what do you do, others has a funny way of coming back to you. ध्यान रखो कि आप लोगों के साथ कैसा वैभार करते हैं, जो आप दूसरों के साथ करते हो, उसका एक मज़ेदार तरीका होता है, वो आपके पास भी लोड़के आता है. ठीक है? Question number 2 है, study the following sets of words. यह set A और set B दिया हुआ है, इसमें यह जो set A और set B है, उसको basically ascending orders में arrange किया गया है. जैसे कि letter, word, sentence, paragraph, letter एक single letter होता है, जैसे A, B, C, D, और word क्या होता है, letter एक अपने आप में word है, word जो है, वो अपने आप में एक word है, sentence क्या होता है, एक पूरी sentence होती है, जैसे मैं आपको एक letter लिख रही होती है, यह क्या है, पूरा एक sentence है, और एक paragraph जो हम short note की तरह लिखते ह है, तो यह क्या है, पहले letter है, फिर उससे थोड़ा बड़ा होता है word, फिर उससे बड़ा होता है sentence, और फिर उससे बड़ा होता है एक पूरा paragraph, आपको उसी तरीके से, यहाँ पे A, B, C, D दिये हुए है, adult, aged, infant, youth, इसको आपको ascending order में arrange करना है, तो आप यहाँ पे देख सक एक्चुली थर्ड नमबर पर इसलिए हमने यहाँ पर, ब्लब तरी लिखाया है, उसके बाद क्या होता है? यूद्生, जो बच्चे होते ह stratégcs होता है, उसे बड़े होते यूद् यह फोर नमबर पर इसलिए देख सकुली और इसलिए हमने लिखा है, उसके बाद आते है? प्रिपेर सिमलर व्ड चेन यूजिग और तो आपको इसी तरीके से और तीन वड लिखने तो मैंने यहां पे आपके लिए एंसर प्रिपेर किया है तो आप तेख सकते हैं जैसे कि size big, large, huge, zignetic तो इसी तरीके से बाकी भी दिया है जैसे water body, pool, lake, river, sea बाकी भी मैंने आपके लिए ready किया है ठीक है अब हम next तेखेंगे अपने poems को कि poems है हमारा somebody's mother तो आईए हम poem को देखते हैं poem स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक छोटा सा introduction देती हूँ यह जो poem है किसी की मा somebody's mother यह एक लोक्तिय कवीता है जिसे मेरी डाव ब्राइन ने लिखा है जो कि 19 सदी की एक अमेरिकी poet है और एक writer है यह जो कवीता है उसे 1877 में पहली बार प्रकासित किया गया था और उसमें जो है वो अपने दया सहानु भूती और पीडियों के बीच देख भाल के बारे में कि सहानु भूती के जैसे उनका जो संदेश है वो इस poem के थुरू वो उनको बताते हैं और उनका जो book है वो actual में उनकी जो दया सहानु भूती जो उसमें दिखाई गई है उसके लिए लोगों ने काफी जादा उनको पसंद किया है ओके तो आईए अब हम poem देखते है poem का जो first paragraph है इसको आप pause करके पढ़ सकते हो मैं आपको सिर्फ इसका मतलब संजाओंगी कि इस paragraph में poet जो है वो क्या कहना चाहते है ठीक है? फर्स पैरा का मतलब है एक महिला जो की बुढ़ी है जो फटे हाल तरीके से हैं जिनके कपड़े फटे हैं और सफेद बालो वाली है और सदियों के दिन में वो ठंड की वज़े से जूकी हुई है सडकों का हाल देखकर जहां पे काफी ज़्यादा बरफ गिर हुए है और उनकी जो उम्र है वो काफी जाता है जिसकी वज़े से वो आगे बढ़ नहीं पा रही है सडकों के नीचे से हसी कुसी और चिलाते हुए स्कूल की छुटी हो गई थी और स्कूल के बच्चे जो हसी कुसी चिलाते हुए वहां से बहुत ही अराम से वो सडक जो है उसको क्रॉस करते हुए एक जूंड में जा रहे थे वे कहरी और सफेद बरफ का स्वागत करते हुए महिला के पास से गुजर रहते उनको बहुत अच्छा लग रहा था कि सडक पे जो है वो बरफ गिर हुए उससे वो काफी जादा खूश है महिला जो इतनी बुड़ी और सफेद बालो वाली थी बच्चों ने उसकी तरफ ध्यान नहीं दिया और वो अपनी धून में ही चले जा रहे थे किसी ने भी उसको मदद के लिए हात नहीं बढ़ाया और वो इतनी कमजोर और डर पोक थी कि वो अपने जग़ से हिलने से भी वो डर रही थी कि कहीं ऐसा नहीं कि कोई भी गाड़ी या कोई भी घोड़ा जो गाड़ी घोड़े जो होते जो चलते हैं वो आके उसको कुचल ना दे और फिर वहाँ पे एक लड़का आया और उसने उससे उसके पास रुका और उसने उससे पूछा कि क्या आप जाना चाहती हैं तो मैं आपकी मदद कर देता हूँ ठीक है उसके बाद उस बुड़ी औरत ने उस चोटे बच्चे का हाथ पकड़ा और वो धीरे धीरे करके रोड क्रॉस कर लिया उस बुड़ी औरत को उस बच्चे का हाथ पकड़के बहुत ही जादा हिम्मत मिली जिससे की वो आगे बढ़ सकी और रूट को प्रॉस कर सके फिर वो बच्चा हसी खुशी अपने दोस्तों के बास वापस लोड गया उसके दूसरे दोस्त ने पूछा कि क्या तुम जानते हो कि वो कौन है तो उस बच्चे ने जवाब दिया कि वो भी तो किसी की मा है भले ही वो बुड़ी है गरीब है और धीरे धीरे चलती है मान लो कभी भी कोई ऐसा होगा जो कभी मेरी मा की भी मदद करेगा अगर वो कभी बुड़ी हो गई गरीब और सफेद बालो वाले की तरह हो जाये तो और उसका अपना प्यारा बेटा उससे दूर हो किसी की माने उस रात अपने सीर को जुका लिया अपने घर में और जो प्रातना उसने की थी और जो प्रातना उसने की थी भगवान ने उस नेक लड़के के रूप में उस द्यालू लड़के के रूप में उनके पास भेज दिया जो किसी का बेटा है और उसके बेटे होने पर उससे काफी खुशी है और उसे गर्व भी है ओके तो इस्ट्रेंट्स ये जो पोयम है मेरी डाव ब्राइन ने जो ये पोयम लिखा है किसी की मा वो एक बहुत ही भाविक कहानी है जो दया सहानु भूती और मानवता तो इस्ट्रेंट्स ये जो पोयम है किसी की मा वो एक भावुक कहानी है जो दया, सहानू, भूती और किसी की मानवता के साजा संबंद को बताती है इस कविता में एक बुड़ी औरत का वर्णन है जो बर्फ से ढकी सडक को पार करने के लिए संगर्स कर रही है लेकिन उसे अंदेखा करते हुए कई लोग उसके पास से गुजर जाते हैं वो बहुत ही जादा कमजोर और डरी हुई होती है क्योंकि सडक पर फिसल कर गिर सकती है या किसी गाड़ी से उसे चोट लग सकती है उसे बीच कुछ बच्चे स्कूल से लोटते हुए मस्ती में जूम रहे होते हैं उनमें से एक बच्चा जो सबसे चंचल होता है वो उनके पास आता और उनसे पूसता है क्या मैं आपको रोट क्रॉस करा दूँ वो लड़का बड़े समान और देख भाल के साथ वो उस बुड़ी औरत को रोट क्रॉस करा देता है उसके बाद वो अपने दोस्तों के पास लोट जाता है वो लड़का बहुत ही खुश देखता है कि वो बुड़ी भी किसी की मा होगी और हो सकता है कि किसी दिल कोई उसकी मा की भी उसी तरह से मदद करे जब वो बुड़ी और कमजोड हो जाए पोयम के अंत में एक बुड़ी औरत रात में भगवान से प्रातना करती है कि उस नेक दिल लड़के को आश्रिवात दे जो कि किसी का बेटा है और उसको उस पे गर्व है तो यह जो पोयम है उसका जो संदेश है जो यह पोयम के थुरू आपको यह संदेश देना चाहता है कि हमें बुजूर्गों और कमजोरों के प्रती सहानू भूती रखनी चाहिए और दूसरों की मदद करनी चाहिए हमेशा उनकी मदद करने के लिए हमें तयार रहना चाहिए क्योंकि हमारे अपने परिजन को भी कभी न कभी इसी तरह की मदद की जरूरत पढ़ सकती है यह कविता हमें याद दिलाता है कि छोटी छोटी जो दया की बाते हैं वो भी हमारे जीवन पे बहुत ही अधिक गहरा प्रभाव डाल सकती है ओके तो यह था हमारा पोयम और मैंने अभी आपको एक छोटा सा समरे भी बताया इस पूरे पोयम का आयोब आपको समझ में आगया हो अब हम आगे देखते हैं आगे question है Guess the following, sing reference from the poem यह poems के एक line दिया हुए है जिसके answer मैंने यहाँ पे लिख दिया है और यह second point है the time, the time of the year and day and the day time of the year is December as it is snow and time of day is afternoon because school kids are coming out after school वो जो time था वो December का था और दोबहर का time था क्योंकि बच्चे स्कूल से वापस आ रहे थे उनकी स्कूल की छुट्टी हो रहे थी ओके first भी है, first है उस छेतर में काफी ज़्यादा ठंड पर रहे थी वो एक ठंडी छेतर है और वहाँ पे वहाँ के आजपास जो है वो market है जिसकी वज़े से जहाँ पे काफी ज़्यादा स्कूल की गाड़िया चल रहे थी और वहाँ पास में ही एक स्कूल भी था अब हम next देखते हैं next है हमारा English workshop ठीक है? तो आए देखते हैं pick out lines from the poem that help create an imagine of the following in our mind and write them in the table हमें table में तीन words दी हुए है old woman, the street और school boys इन तीनों words को पढ़ने के बाद आपके दिमाग में जो चीजे आती हैं जो पहला चीज आता है एक old woman को लेके वो बुडी औरत के बारे में उस सड़क के बारे में और जो school के जो बच्चे थे उनके बारे में हमको उनको यहाँ पे लिखना है तो students मैंने आपके लिए यह answer बनाया है जैसे कि first है बुडी औरत फटे हाल थी और जो street है वो white snow से भरा हुआ था, बर्प से भरा हुआ था school के बच्चे जो थे वो छुटी होने पे काफी जादा खुश थे वो हस रहे थे second मैंने बनाया bent with the chill of winter सर्दियों की वज़े से वो औरत जो बुडी औरती वो जोकी हुई थी और सड़क भी भीड़ भाड़ वाले थे वहाँ पे काफी जादा गाड़िया आ जा रहे थे और जो बच्चे थे वो एक जूंड की तरह साथ में चल रहे थे तीसरा है half feet were trembling उसके जो पैर थे वो काप रहे थे नेक्सते जो गाड़िया है वो उन्हें कूच सकती थी वो काफी जादा तेजी से चल रहे थे और जो थर्ड है स्कूल बॉयस के लिए वो है कि बच्चे जो है वो अपने ही धुन में तेजी से आगे बढ़ रहे थे ओके question number two है write at least five rhymes from the poem poem से हमें कम से कम पाच rhymes को लिखना था तो जैसे gray day, snow slow, south out, safe tip and fit state our example of the rhymes from the poem question number three है give in your own words two reasons for each of the following यह a, b, c, d दिया हुआ है और इनको आपको दो-दो सब्द में इनके reasons बताने है जैसे first है महिला खुद से सडक पार करने में हिचकी चा रही थी तो उसका पहला reason क्या है कि वो बुड़ी और कमजोड थी और उसका दूसरा reason क्या है कि वो उसे घोड़े गाड़ियों के नीची आके कुछले जाने का डर था उसी तरह से B है स्कूल के लड़के खुशी के मूड में थे तो उसका reason यह है कि उन्हें स्कूल से छुटी मिल गई थी और दूसरा reason यह है कि वो काफी लंबे टाइम तक स्कूल में पढ़ाई कर थे उसके बाद से उनको आजादी मिली थी जिसकी वसे वो बहुत जादा खुश थे उसी तरह से C है एक स्कूल लड़के ने बुड़ी महिला को सड़क पार कराने में उनकी मदद की उसका reason यह है कि वो जो बच्चा था वो बहुत अच्छा था उसने अपना नैतिक ड्यूटी पूरा किया था और उसका दूसरा reason यह है कि उससे यह भी पता चलता है कि जब कभी उसकी मा को मदद की जरूरत होगी तो कोई न कोई अनजान आजमी उसकी मा की मदद जरूर करेगा D है हमें जरूरत मंदों की मदद करनी चाहिए तो उसका पहला reason है कि अगर आप उनकी मदद करोगे तो आपको बहुत अच्छा फिलोगा आप खुशी मैसूस करोगे दूसरा reason ये है कि आप कभी भी जानते हैं कि जीवन में कभी भी किसी को मदद की जरूरत पढ़ सकती है तो हमें तब कभी न कभी कही न कहीं से हमें कोई न कोई मदद जरूर मिल जाएगी ठीक है Question number 4 है Think and write in 5 to 6 lines why most of the people on a road street ignore those in need of help What about you? Write about your feelings after you have helped not help when needed आपको 5-6 पंक्तियों में लिखना है कि क्यूं हमें सडक पे जरूरत मंदों की मदद करने से हम कतराते हैं हम उनकी मदद नहीं करते हैं तो आप बताओगे कि आप क्या करते हो जब आप उस समय आपकी जो भावनाय क्या होती है कि आपको उनकी मदद करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए उस समय आप क्या सोचते हो जब किसी को आपकी है चाहिए होती है आप उनकी मदद करने के बारे में सूचते हो या फिर उनकी मदद नहीं करने के बारे में सूचते हो ठीक है तो मैंने यहाँ पर एंसर लिखा है एंसर यह है कि सड़क पर जादा तर जो लोग होते हैं वो जरूरत मंदों की मदद करने के लिए हिचकी चाहते हैं वो उनकी मदद नहीं करते हैं क्योंकि या तो वो बहुत जल्दी में होते हैं या फिर उन्हें कोई फरक नहीं पड़ता कि किसी को उनकी मदद हो सकती है और उन्हें ऐसा भी लगता है कि मैं नहीं करता हूँ कोई और आजाएगा उसकी मदद करने के लिए और वो फिर वहाँ से चले जाते हैं और उन्हें ये भी डर होता है कि अगर वो उनकी मदद करेंगे तो वो कहीं उन्हें धोखा न दे दे जैसे मैंने किसी जरुत मंद की मदद की हो तो मुझे एक्चुल में बहुत अच्छा फील होता है मुझे बहुत अच्छा लगता है जब मैं किसी की चोटी-मोटी help कर देती हूँ इससे मुझे काफी खुशे भी मिलती है जिससे की मेरा दीन भी बहुत अच्छा जाता है Question number 5 है Read the poem Home day about their worries dead यह poem है इसको आपको खुद से करना है तो students हमने इस chapter में complete किया warming up question answer को somebody's mother poems को और English workshop के complete question answer को अब हम अपने next वीडियो में देखेंगे The Fall of Troy का chapter ओके Students अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गया है तो इसे like करें और अपने दोस्तों के साथ share करें comment करके आप अपने views जरूर बताए साथ ही आप अपने सवाल भी पूछ सकते हैं अब हम मिलते हैं अपने next वीडियो में तब तक के लिए टेक केर बाई